नवश्कार मैं हो प्रिया आज एक जून खबरों की तरफ बढ़ने से पहले हमारे सभी यूजर के लिए एहन सूचना सभी विविवर के लिए 30,000 का प्राइस जीतने का बहुत ही सुनहरा मौकर लेकर आए हैं अगर आप इस प्राइस मैनी को जीतना चाहते हैं तो आपके पास देश दुनिया की समझ होनी चाहिए सामाजी कते विदियो के बारे में आप सजग होना चाहिए जिसकी पूरी जानकारी के लिए आपको बिहारी नियूस के 2 जून को प्रसारित होने वाली टॉप 25 फटाफट खबरों को सुनना होगा इस प्रसारिन में कही भी इस कॉंटेक्स्ट के बारे में डीटेल में जानकारी दी जाएगी इसको मिसना करें जरूर सुनें आप यहाँ पर 10-10 हजार के तीन इनाम चीच सकते हैं तो चले बढ़ते हैं बिहार के 25 बड़ी खबरों की ओर बिहार में COVID-19 प्रभावितों की संख्या में हुई जबरदस बरहोरतरी बिहार में COVID-19 से ठीक होने वालों की संख्या पहुची 1520 पर बिहार में COVID-19 बड़ी तेजी से बढ़ रहा है वहीं इसी बीच ठीक होने वालों के संख्या में भी लगातार इजाफा देखा गया है स्वास्तव भाग की तरफ से जारी किये गए जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन शाम चार बजे तक पिछले चौब इस घंटे में 209 लोगों के ठीक होने की खबर सामने आई है जिसे कि अब तक 1520 मरीज ठीक हो चुके हुए कुल मिला कर प्रवासियों के आने के बाद 75737 सेंपल की जाच की जा चुकी है जिसमें से 3600 से ज्याता मामले पॉजिटिफ पाई गया है अलाकि स्वास्ते विभाग लगातार COVID-19 के बढ़ते संक्रमन के रोक्था में लगा हुआ है COVID-19 से दो और व्यक्तियों की गई जान वहीं स्वास्ते विभाग नहीं हभी बताया है कि जहां एक तरफ COVID-19 के मरीज लगातार मिल रहा है वहीं दूसरी तरफ इससे ठीक होने वालों का आकड़ा भी लगातार बढ़ रहा है जोसकी वज़े से सरकार और स्वास्ते विभाग दोनों रहात की सास ले रहा है मिजोरम के मुख्यमंत्री ने की बिहार के लोगों की तारिफ COVID-19 के बढ़ते असर के बीच देश में बंद का माहौ जा रही है ऐसे में अलग-अलग शहरों में फसे प्रवासी मज़ूरों का स्पेशल ट्रेन से भेढ़ने का काम किया जा रहा है जो के शेर किया है मिजोरम के मुख्यमंत्री जोरा मथंगा ने साथ ही उन्होंने बिहार के लोगों की जमकर तारिफ करते वे एक वीडियो शेर किया है और कहा है कि भलाई के बदले भलाई मिलती है दरसल श्रमिक स्पेशल ट्रेन से प्रवासी मज़़ूरों को लेकर अपने प्रदेश वापस जा रहे थे इसी दौरान ट्रेन बिहार के बेगोसराय गाउमेरों की उसी समय क्रामीनों ने यात्रियों को फूड पकेट महाया करवाया बिहार सरकार ने 30 जून तक लोगडाउन बढ़ाने का किया अईलान को कोबिट-19 के बढ़ते असर को देखते वे बिहार सरकार ने बिहार में लोगडाउन के अबधी को 30 जून तक बढ़ा दिया है हालाकि जोरान सरकार ने अलग-अलग छेत्रों में छूट देने की वाद भी कही है बिहार के दानापूर रेल मंडल में एक जून से चलाई जाएगी 17 ट्रेने बंद की बात सुस्त परी अर्थवेवस्था को वापस पर्टरी पढ़ाने के लिए केंदर सरकार ने बिहार के दानापूर रेल मंडल से 17 रेल गारी विभिन रेलवे स्टेक्शन के लिए एक जून से परिचालित होने वाली है एक जून से शुरू होने वाली एक्सप्रेस की टिकेट बुकिंग सो विधा उपलफ्त कराई गई है जिसके लिए IRCTC वेबसाइट या एप के माधियम के अलावा इस बार PRS काउंटर डाग घरों से भी टिकेट बुक करवाने में छूट दी गई है प्रियांका गांधी के ट्वीट के बाद भागलपूर के MLA दो महीने का राशन ने कर पहुंचे यूवक की मदद करने COVID-19 के बढ़ते असर के कारण जोगे जोगा पर लोग खारे के लिए तरस्ते देखे गया है इस सिक्रब में बीते दिन बिहार के यूवक ने ट्वीटर के माध्यम से प्रियांका गांधी से गुहार लगाते वे दिखा गया था जिसके बाद बिहार सरकार ने बिहार के कई जिलों में अधिसूशा जारी करते वे सभी किसानों को सतरक रहने का देश जारी किया है बिहार सरकार मगत प्रबर्णल के जुलों के साथ साथ रोहतास और कैम मुर्जिला के अधिकारियों और किसानों को भी सचेत कर दिया गया है वाई टेडियों के रोख थाब के लिए भी सरकार ने जरूरी कदम उठाना शुड़ू कर दिया है 15 जुन के बाद बिहार में ब्लॉक कॉरिंटाइन सेंटर को किया जाएगा समाप जिसकी जानकारी जनसंपर्क सर्चिफ अनुपम को मार ने दी है कि COVID-19 सक्रमन की वर्तमाज सिती को लेकर लगातार उच्च तर ये समिक्षा की जा रही है मुखी मंतरी के स्तर पर भी हर दिन हर बात की समिक्षा की जा रही है और जरूरी दिशा निर्देश भी दिये जा रहे है जिसके तहित ग्रेव विबा की तरफ से निर्देश प्राप्त हुआ है और वही जसका तस लागू किये जाने का फैसला भी लिया गया है महीं बिहार में 15 जून तक ब्लॉक कॉरिंटाइन सेंटर को समाप्त किया जाएगा उन्होंने कहा कि अधिकांश एचुक लोग बिहार आ चुके है और बहुत कम लोग बचे हैं और अगले एक दू दिन में आ जाएंगे ऐसे में ज्यादा कॉरिंटाइन सेंटर को सक्रिय रखना सही नहीं है COVID-19 की चेन को तोड़ने के लिए सामने आए रोहतास की डॉक्टर मधू उपाध्या है बिहार में COVID-19 का संक्रम नगतार बढ़ता जा रहा है वह इसके रोग थाम के लिए साथ ही इसके चेन को तोड़ने के लिए अब महिलाओं ने पूरा दारोंदार अपने हाथ में समाला है जिसके तहट साढ़े 4,000 से अधिक महिलाओं एक साथ जुड़ गई है यह महिलाओं मॉबाइल फोन के माध्यम से एक दूसरे से जुड़ी है ताकि COVID-19 के रोग थाम के लिए कौन-कौन से कदम उठाया जाने इस बात पर चर्चा की जाया इसकी जानकारी एक दूसरे से शेर करती है जिसका नेतर्व डॉक्टर मधु उपाध्याय संजोली के उप्रमुक हेलो बहन चेन के नाम से कर रही है जिसके तहट उन्होंने बताया है कि ग्रामी छेतर की महिलाए में अभी भी COVID-19 के समद्ध में जागरुकता की कमी है इसी को देखते वे लोगों ने यह नई चीज का अविशकार किया है बिहार में 21 लोगों के लोटने का जारी की गई सूच्रा जिसकी जानकारी बिहार सरकार के आपदा प्रबंधन मंतरी लक्षमेस्वर रायने दी है और उन्होंने बताया है कि बंद के दोरान बीते दिन तक 1481 ट्रेन से 20,46,000 लोग बिहार पहुँच चुके है हाला कि अभी भी लोगों किया वज़ाय का सलसला जारी है इसकी साथी कॉरिंट्रेन के अभधी पूरी करने के बाद सभी लोगों को 500 रुपया और आने जाने का किराय भी मोहया करवाने की बात कही गई है सदानन सिंग ने कॉंग्रेस की तरफ से मुख्यमंतरी उमिद्वार बताने वाले को करार किया सर्फिरा कॉंग्रेस की तरफ से खुद को मुख्यमंतरी का चहरा बताने वाले संजीव कुमार सिंग को लेकर कॉंग्रेस के खेमे से अलग-लग प्रतिक्रिया आने लगी है जिसके तहट पार्टी के वरिष्ट नेता सदानन सिंग कॉंग्रस पार्टी के तथा कतित रास्ट्रे नेता संजीव कुमार सिंग को पहचाने से इनकार कर दिया है उन्होंने साफ किया कि यहादमी सर्फिरा मालूम पढ़ता है एक मीडिया हाउस से बाचवीत के तौरान उन्होंने कहा कि जो शक्स खुद को भिहार के मुख्यमंत्री का दावेदार बता रहा है उसे कॉंग्रस पार्टी तक नहीं जानती है सरकार ने किसानों की खरी फसलों की बीच की नहीं कमी होने का दिया आशवासन COVID-19 के इस महाल में सरकार हर संभव प्रयास करके किसानों की मदद के लिए अग्रसर होकर काम कर रही है इसक्राम में खरीफ फसल के सीजन में भी सरकार ने किसानों की मदग का आश्वासन दिया है जिसकी तहित कृषी विभाग ने बंद के 20 जुलों में खरीफ फस्तों के बीच भी होम डेलिवरी करवाने का फैसला जारी किया है इसके लिए परयाप्त मातरा में बीच उत्पादन का लक्ष रखा गया है इसकी साथ ही कृषी विभाग में बीच उत्पादन बढ़ाने पर भी जोड़ दिया गया है आखिरकार कनेया कुमार सामने आ गया है जिसके तहत उन्होंने मीडिया से मखातिब होने के दौरान विधाल समाच उनाव को लेकर टिपड़े की है इसके तहत उन्होंने कहा है कि बिहार में वरतमान समय में COVID-19 हमारी प्राथमिक्ता होनी चाहिए शिवानन तिवारी ने राशन कार्ट और जौब कार्ट के नाम पर सरकार से मांगा जवाब शिवानन तिवारी ने राशन कार्ट और जौब कार्ट को लेकर मुखिमंदर नितीश कुमार से एक बार फिर से जवाब की मांग की है उसके तहट उन्होंने कहा है कि बिहार में ना राशनकार्ट बन रहा है और ना ही जॉबकार अभी सरकार के सामने उभर कर आई है इसक्राब में प्रवासियों को रोजगार मुहया करवाने के लिए सरकार पूरी प्रतिवधिता के साथ काम करें वहीं प्रवासियों महिलाएं भी भारी मात्रा में है जुसके बाद अब सरकार ने इन महिलाओं को भी रोजगार देने का परनेवालों पर सरकार की नजर COVID-19 के बहाने जो भी बिज्री उपयोग करता बिज्री बिल जमा करना ज़रूर नहीं समझ रहे हैं उनकी बिज्री अब कभी भी काटी जा सकती है बिज्री कंपनी ने इसके तैयारी शुरू कर ली है जुन से कंपनी इस पर एक बार फिर से अम अंदनी हो जाती थी और इन दो महीनों में 60 फीज दी तक की वसूली ही की गई है आज से बिहार में शुरू हो जाएंगी बस और टो रिक्षा टक्सी की सेवा आज से बिहार में बस सेवा शुरू हो जाएगी जिसका फैसला बिहार सरकार ने अपनी तरफ से सुना दिया है इसकी तहट एक जून से राजु के अंदर बस और सभी पुब्लिक ट्रांस्पोटेशन का परिचालन शुरू करने का बड़ा निर्ने लिया गया है खबरों की माने तो 31 मई को क्राइसिस महारेजमिन ग्रूप की बैठक में यह निर्ने लिया गया है इसकी जानकारी परिव गerson के इन्डर सरकार के कुछ योजनाओं को मिला कर 358 करोड रूपे की सरकारी शायता राश्य का भुकृता लाभुको के खाते भी भी अभी भी जारी है, अभी भी हर दिन लगपक 50,000 खाते खुलवाय जा रहे हैं, सभी लोगों की इंडियन पोस्ट पेमिंट बैंक की तहट खाते खुलवाय जा रहे हैं। कॉंग्रिस और राज़त ने अपने लंबे साशन में राजनीती करन किया है, जिसकी वज़े से लोगों को यहां से पलायन करना पड़ा है, मगर हमारी सरकार से मजदूरों को यही पर रोकने की हर संबब कोशिश कर रही है। चपर में इंजिरेरिंग के छेतर में आतनिर्भर बनाने के लिए IIT बनाए गया, मेडिकल साइन्स के छेतर में आतनिर्भर बनाने के लिए 1958 में एमस बनाए गया, साथी पहले से यह आतनिर्भर है, 2020 में देश को आतनिर्भर बनाने के लिए एक भाशन ही बस बनाए गया है पूर्णिया एरपोर्ट से हवाई सिवा की शुरुआत करने की सोशल मीडिया पर उठी मांग, विहार के पूर्णिया जिले से उरान भरने की तैयारी अब शुरू की जा सकती है, क्योंकि पूर्णिया जिले के कई लोगों ने सोशल मीडिया के माध्यम से पूर्णिया जिले एरपोर्ट को शुरू करने की मांगी है जुसे की जिले में एरपोर्ट की जरूरत को समझते वे हजारों लोग ने उरान की मांग करते वे बीते दिन ट्वीट किया था उसके बाद पूर्णिया हवाय अड़े पर संविक परिचालन के तहद सिविल एंकले भेमंद संपर परियोजरा के लिए जमीन एरपोर्ट अथोरिटी को जल्द उप्लफ कराई जाने की भी खबर सामने आई है खबरों की माले तो भू अरजन परियोजरा के तहद 52.18 एकर जमीन का अधिकरहन होना है इसके लिए भूमी अधिकरहन की प्रोक्रिया शुरू कर दी गई है वहीं भूमी एवं राजस्व विफाग की मंजूरी भी ले लिए गई है नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदव ने मुख्यमंद्री नितीश कुमार को लिया आड़े हाथ बिहार में कोबड-19 के बढ़ते महाल के बीच राजनीती भी जोर शोर से देखने को मिल रही है उन्होंने मुख्यमंद्री नितीश कुमार पर टिपपणी करते वे कहा कि भीहार सरकार और COVID-19 दोनों एक समान है 11 अंक पे तबदील नहीं होगा अब किसी का मुबाइल नंबर भी पीते दिन ट्राई ने अपनी तरफ से जानकारी साचा करते वे कहा था कि अब सभी मुबाइल नंबरों को 10 के बदले 11 अंक में किया जाएगा जिसके तरफ से अब सफाई देते वे भारतिय दुन सरंचार नियामक प्राधिकरे ने मुबाइल फोन के लिए 11 अंको की नंबरिंग योजना की सिफारिश को औस्विकार कर दिया है इससे पहले कई मीडिया रिपोर्ट सामने आई थी जिसमें यह कहा गया था कि ट्राई ने 10 अंको की योजना को 11 अंको तक प्रसारित करने का सुझाव दिया था जिसके तहर ट्राई ने कहा कि अभी फिलहाल देश में यूजर्स को 10 अंको वाले मुबाइल नंबर ही मिलेंगे 11 नंबर वारे मुबाइल नंबर को देने का प्लान स्थगित कर दिया गया है हार्दिक पांडिया ने सुनाई खुश ख़बरी टीम इंडिया के ओल रांडर खिलारी हार्दिक पांडिया आने वाले वक्त में पिता बनने वाले हैं जिसकी जानकारी उन्होंने खुद अपने इंस्टरग्राम से शेर किया है इसके तहत उन्होंने अपने और नताशा के एक तस्वीर शेयर की और उसमें लिखा है कि मेरा और नताशा का सफर काफी शांदार रहा है और अब जियादा बहतर हो रहे हैं। भाकर राज, रवी कुमार, पिंकी कुमारी, इशान कुमार, राज सिंग, इसके लावा हमारे टीम को और भी लोगों की जवाब अच्छे लगे मगर समय के आपहफ की कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे हमकला आपका नाम की पूरी कोशिश करेंगे, तो चलिए बढ़ते आज के सवाल के और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, लोगडाउन के पांचवे चरन में सरकार की तरफ से जारी किये गए गाइडलाइन के थैक मिली छूट से आपके इतने संतोष्ट हैं, अपने जवाब हमें कमेंट करक ज़रूर बताएं, इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही, अगर आपी वीडियो हमारे योट्यूप पर देख रहे हैं, तुम्हारे चानल को सब्स्ट्राइक करें, और बेल आइकन दबाना ना भूले, और अगर आपी वीडियो हमारे फेस्बूक पर देख रहे हैं, तो इस वीडियो को लाइक करें और जादर जादर शेयर करें, धन्यवादू